तो अगर आप एक प्रोफेशनल कंप्यूटर ऑपरेटर की तरह काम करने का सोच रहे हो तो आपके कंप्यूटर में ये पाँच टूल्स होने ज़रूरी है। जी हाँ, जिसकी मदद से आप अपनी काम की प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं। और पहले बता देता हूँ, ये पाँचों टूल्स फ्री है, लेकिन कौन से सिनेरियो में इन टूल्स की आपको ज़रूरत पड़ सकती है? आप कंप्यूटर टीचर हो, स्टूडेंट हो, कंप्यूटर ऑपरेटर हो, आप जो कोई भी हो, इन टूल्स को आपके सिस्टम में जगह ज़रूर होनी चाहिए बेसिकली, क्योंकि ये आपके बहुत काम में आने वाले टूल है। कौन से टूल? चलिए स्क्रीन के ऊपर बढ़ते और एक एक करके टूल बता देते हैं कौन से सिनेरियो में यूज़ होते हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले टूल की हमें ज़रूरत तब पड़ सकती है जब एग्जांपल ले लो कि मैं कोई प्रॉब्लम में यहाँ पे स्टक हूँ और मैं किसी से ऑनलाइन हेल्प लेना चाहता हूँ। बेसिकली ऑनलाइन हेल्प लेने के लिए आपको आपके डेस्कटॉप को शेयर करना पड़ेगा, आपकी स्क्रीन को शेयर करना पड़ेगा, राइट। तो सामने वाला पर्सन जो भी बंदा है वो आपकी कंप्यूटर को, वो टेक्निकली स्मार्ट है, वो आपकी कंप्यूटर को एक्सेस करना चाहता है, तो उसके लिए आपके कंप्यूटर में एक सॉफ्टवेयर होना ज़रूरी है, रिमोट डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर। और मैं रिकमेंड करूंगा यहाँ पे Avica Remote Desktop software. जी हाँ, Avica Remote Desktop की मदद से आप स्मूथली किसी की भी साथ आपकी स्क्रीन शेयर कर सकते हैं या फिर किसी की भी स्क्रीन एक्सेस कर सकते हैं। जैसे आप इसका इंटरफेस देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक आईडी मिलता है और साथ में पासवर्ड मिलता है। जब तक आप ये आईडी पासवर्ड किसी के साथ शेयर नहीं करोगे तब तक वो आपका सिस्टम एक्सेस नहीं कर पाएगा। पहले तो सिक्योरिटी के बारे में बता देता हूँ। बहुत सारे लोग बोलते हैं रिमोट डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर की वजह से कंप्यूटर हैक होने के चांसेस है। नहीं, आप अगर इसे प्रॉपरली इस्तेमाल करना जान लोग तो कोई हैक होने का टेंशन नहीं है। और वैसे भी अविका यहाँ पे बहुत अच्छी सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। जैसे ही आप इसे क्लोज करते हो और दोबारा ओपन करते हो तो यहाँ पे पासवर्ड चेंज आपको मिलेगा। इवन आप कस्टम पासवर्ड भी यहाँ पे जाकर सेट कर सकते हो, कस्टम पासवर्ड सेट कर सकते हैं। साथ में इस रिमोट एप्लीकेशन की मदद से आप फाइल ट्रांसफर कर सकते हैं, आप रिमोटली शट डाउन कर सकते हैं, आप रिमोटली रिस्टार्ट भी कर सकते हैं। और साथ ही में आप इनके एंड्रॉयड एप्लीकेशन की मदद से अपने फ़ोन को डेस्कटॉप के साथ कनेक्ट कर सकते हैं और डेस्कटॉप को अपने फ़ोन से आप एक्सेस कर सकते हैं। और हाँ, इस Avica रिमोट सॉफ्टवेयर का बेसिक प्लान जो कि लाइफ टाइम एक्सेस के साथ आपको फ्री मिलने वाला है, कुछ फीचर्स के साथ, जो कि फीचर्स आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जैसे आप यहाँ पे फ्री में फाइल ट्रांसफर कर सकते हैं, multi to multi monitor connect होता है, अनलिमिटेड डिवाइस के साथ आप कनेक्ट कर सकते हैं, अनलिमिटेड लॉगिन डिवाइसेस कर सकते हैं और ढेर सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फ्री में एक्सेस करने के लिए मिलती है। और अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं अविका के बारे में तो इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी मैंने बनाया जिसकी लिंक ऊपर आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, जिससे आप अविका कैसे डाउनलोड इंस्टॉल करना है, कैसे इसे इस्तेमाल करना है, कैसे किसी का भी कंप्यूटर एक्सेस कर सकते हैं या अपना कंप्यूटर एक्सेस करने के लिए किसी को कैसे दे सकते हैं, ये सारी जानकारी उस डेडिकेटेड वीडियो में मैंने ऑलरेडी दे दी है, तो आप वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो ये पहला रिमोट डेस्कटॉप सॉफ्टवेयर जो हर किसी के कंप्यूटर में होना इसलिए जरूरी क्योंकि हमें कभी भी टेक्निकल प्रॉब्लम आता है, तो भाई ये टेक्निकल प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए किसी की मदद लेनी है तो भाई हमारे पास होना चाहिए Avica Remote Desktop software. अब बढ़ते हैं टूल नंबर टू की तरफ।
तो अब हमारे दूसरे टूल की तरफ बढ़ते हैं जो कि है माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से पावर ऑटोमेट। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे जाइए, पावर ऑटोमेट सर्च कीजिए, डाउनलोड इंस्टॉल कीजिए। लेटेस्ट विंडोज़ 10 और 11 में आपको मिल जाता है। यहाँ पे आप अपने फ्लोज तैयार कर सकते हैं। फ्लोज मतलब क्या होता है, यहाँ पे ऑटोमेशन आप तैयार कर सकते हैं, जहाँ पे आप एक काम के लिए रोज रोज रिपीटिव काम कर रहे हो ना, वहाँ पे घंटों लगा रहे हो, एक घंटा दो घंटा लगा रहे हो, तो यहाँ पे पावर ऑटोमेट की मदद से वो क्विकली हो जाता है। यहाँ पे पावर ऑटोमेट की मदद से किसी भी वेबसाइट के अंदर बहुत सारे टेबल्स है, उसका डेटा भी आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। अब आपको आइडिया नहीं कि भाई कोई भी वेबसाइट के अंदर का डेटा एक्सट्रैक्ट करके एक्सेल में कैसे लिया जा सकता है, तो इसके ऊपर भी मैंने डेडिकेटेड वीडियो बनाया। पावर ऑटोमेट का एक डेडिकेटेड वीडियो है जहां पे मैंने बताया कि भाई पावर ऑटोमेट का इस्तेमाल आप अपने डेली काम के लिए या रिपीटिव टास्क के लिए ऑटोमेट करने के लिए कैसे यूज कर सकते हैं। भाई घंटों का काम मिनटों में करना है तो इस टूल का इस्तेमाल करना आपको सीखना जरूरी है और उसका डिटेल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या ऊपर आई बटन में मिल जाएगा, जहां पे आप डिटेल में सीख सकते हैं कि भाई इसमें फ्लो कैसे बनाए जाते हैं। और हाँ, ये पावर ऑटोमेट में आपको कोडिंग सीखने की जरूरत नहीं, बिना कोडिंग का आप ऑटोमेशन कर सकते हैं। That is the beauty of this Power Automate application. So this was tool number 2. Now we'll move to the tool number 3. अब ये टूल कौन से सिनेरियो में यूज होता है? ये टूल हर किसी को यूज हो सकता है, टीचर, स्टूडेंट्स या फिर कंप्यूटर ऑपरेटर। बेसिकली अगर आप कोई भी चीज़ का स्क्रीनशॉट किसी के साथ शेयर करना चाहते हो तो थोड़ा सा प्रोफेशनली अगर शेयर करोगे तो बहुत कमाल का स्क्रीनशॉट रहेगा, राइट। तो कैसे मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे इस टूल को आप डाउनलोड इंस्टॉल करोगे, इसका नाम है शेयरएक्स, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, या शेयरएक्स आप गूगल पे सर्च करो, डाउनलोड इंस्टॉल करो। तो यहाँ पे कैप्चर में जाकर आप देख सकते हैं full screen, window, monitor, region, जो रीजन आप यहाँ पे कैप्चर करना चाहते हैं, मैं रीजन ले लेता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, सपोज मेरे पास एक्सेल पीछे ओपन है तो मैं इसका फुल स्क्रीन कैप्चर करना चाहता हूँ। तो ये कैप्चर तो हो गया, लेकिन कैप्चर के साथ साथ राइट क्लिक मैं इसके ऊपर करता हूँ और जब मैं यहाँ पे एडिट इमेज करता हूँ तो यहाँ पे आपको ढेर सारे टूल्स मिलते हैं जिसकी मदद से यहाँ पे क्या कर सकते हैं आप स्क्रीनशॉट के अंदर बहुत सारे पॉइंट्स हाईलाइट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे स्टेप 1 आपको दिखाई दे रहा है, मैं चाहता हूँ स्टेप 1 यहाँ पे आप क्लिक करें, स्टेप 2 आपका ये होना चाहिए, स्टेप 3 आपका ये होना चाहिए। तो ये स्टेप्स यहाँ पे मैं ऐड कर सकता हूँ। नॉट जस्ट स्टेप्स, मैं यहाँ पे एरो करना चाहता हूँ ऐड, तो मैं एरो पे क्लिक करूंगा और मैं बताऊंगा कि भाई ये क्या होता है। मैं यहाँ पे कोई एनोटेशन यानी कि स्पीच बलून ऐड करना चाहता हूँ तो मैं स्पीच बलून ले लूंगा। मैंने लिख दिया Excel ready to go files, तो Excel ready to go files यहाँ पे मैं इसे एक्सेल टेम्पलेट को बोल दूंगा। तो आप आपके स्क्रीनशॉट के अंदर ढेर सारे पॉइंट्स हाईलाइट कर सकते हैं, ढेर सारी चीज़ें कर सकते हैं और इसे सेव करके किसी के साथ शेयर भी कर सकते हैं आपको शेयर एक से। तो यहाँ पे भाई स्क्रीनशॉट तो बहुत अच्छी तरह से लिया जाता है, उस स्क्रीनशॉट के अंदर बहुत सारे पॉइंट्स भी हाईलाइट किए जाते हैं। तो अगर आप नोट्स बनाना चाहते हैं या फिर अगर आप कोई न्यूज़ लेटर्स बनाना चाहते हो, आप कोई मार्केटिंग टेम्पलेट्स बनाना चाहते हो, उस टाइम पे आपको स्क्रीनशॉट की ज़रूरत पड़ती है और ये शेयर एक स्क्रीनशॉट आप ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। So this was productive tool number 3। अब बढ़ते हैं टूल नंबर 4 की तरफ।
अब मैंने आपको स्क्रीनशॉट लेना तो बता दिया, लेकिन स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए ये टूल सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और ये बिल्कुल फ्री है। ओबीएस स्टूडियो करके ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग टूल है जिसकी मदद से आप स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ पे लाइव लेक्चर्स लेने के लिए भी बहुत सारे लोग इसे इस्तेमाल करते हैं। तो ओबीएस स्टूडियो को इस्तेमाल करना है, डिटेल में सीखना है कि भाई इसके जरिए स्क्रीन रिकॉर्ड कैसे होती है प्रॉपरली और हाई रेजोल्यूशन के साथ स्क्रीन रिकॉर्ड होती है, तो उसके लिए भी डेडिकेटेड वीडियो मैंने क्रिएट करके रखा है। इनफैक्ट शेयरएक्स जो हमारा स्क्रीनशॉट तीन नंबर का टूल था उसके ऊपर भी डिटेल वीडियो है, तो उन सारे वीडियोस की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में एक साथ आपको दे दूंगा, तो चेकआउट कीजिए कि भाई ओबीएस स्टूडियो की मदद से हम कैसे अपनी स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। कभी कभार कोई चीज़ हमें किसी को पढ़ानी होती है या कोई प्रॉब्लम हमें किसी के साथ शेयर करना रहता है, लेकिन उसके लिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना होता है, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग ओबीएस स्टूडियो ये फोर्थ नंबर का टूल आप यूज़ कीजिए। और उसके बाद कई बार हमने रिकॉर्डिंग कर ली स्क्रीन को या कोई वीडियो हमने शूट कर लिया, उस वीडियो में कुछ कट्स लगाने, और ये आजकल वीडियो एडवर्टाइजिंग का ज़माना है आपको पता है, तो आपको आपकी वीडियो को कट्स लगाने, कटिंग करना है, उसमें टेक्स्ट ऐड करना है, तो उसके लिए वीडियो एडिट करना पड़ेगा, राइट। एडिटर एक सॉफ्टवेयर आपको लेना पड़ेगा, लेकिन एडिटर फ्री कौन सा ले, ऐसा आपका सवाल है, तो ये है हमारा पाँच नंबर का tool open shot video editor. इससे जाकर आप गूगल पे सर्च कीजिए, डाउनलोड इंस्टॉल कीजिए, ये फ्री में आप इसमें वीडियो एडिट कर सकते हैं। हाँ, ये ज़्यादा एडवांस सॉफ्टवेयर नहीं like Adobe Premiere Pro and वो, लेकिन बेसिक लेवल की एडिटिंग यहाँ पे अच्छे से आप कर सकते हैं, आसानी से कर सकते हैं। वीडियो के अंदर कट लगाना है, मतलब अनवांटेड पार्ट वीडियो में से रिमूव करना है, कोई टेक्स्ट लोअर थर्ड वगैरह ऐड करना है, तो वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो ये एक सॉफ्टवेयर है जो आजकल लोगों को रिक्वायरमेंट है कि भाई वीडियो एडिट कैसे करें, तो ये free software open shot video editor, जिसके ऊपर ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो मैंने क्रिएट किया है, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो ये थे पांच टूल्स जिसकी मदद से आप अपने काम की प्रोडक्टिविटी बढ़ा सकते हैं। ये वीडियो कैसे लगा ये कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही में मैं आपको बताना चाहूँगा कि भाई आप अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है तो आपको पहले स्किल्स सीखना बहुत ज़रूरी होता है, और स्किल्स विथ सर्टिफिकेट सीखने बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सर्टिफिकेट भी आपको इंटरव्यू में पूछा जाता है। तो हमने एक प्लेटफॉर्म लाया है जहाँ पे आप घर बैठे बैठे स्किल्स सीख सकते हैं, विथ सर्टिफिकेट ऑनलाइन सीख सकते हैं, with practice file, notes and all सब हम प्रोवाइड करते हैं। तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है, हमारे प्लेटफॉर्म को विजिट करना है triple W और स्किल कोर्स डॉट इन, जहाँ पे आप घर बैठे बैठे स्किल सीख सकते हैं। स्किल सीखने के बाद आपको सर्टिफिकेट भी मिलने वाला है, जहाँ पे मार्केट में जो इन डिमांड स्किल होते हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी होती है, उनको सीख के आप अपने काम की प्रोडक्टिविटी ही नहीं, आप अपनी सैलरी को भी ग्रो कर सकते हैं, आप अपने जॉब में प्रमोशन राउंड के लिए क्वालिफाई हो सकते हैं। तो ऐसे ढेर सारे बेनिफिट्स आपको वहाँ से स्किल सीखने के बाद मिलने वाले हैं। तो इंटरेस्टेड तो जरूर चेकआउट कीजिए डिस्क्रिप्शन में स्किल कोर्स डॉट इन वेबसाइट को। फिलहाल तो मैं आपको बताऊं, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए भाई अगर चैनल पे नए मेहमान हो तो सब्सक्राइब करके रखिएगा, लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। Bye bye.